अलाम वालेकूम मैं अफसर मैसूरी नाजरीन एकराम 31 दिसंबर A2Z News मैसूर चंद ही लोग हमेशा अवाम के दिलों में जिन्दा रहते हैं दुनिया में चंद ही अफराद होते हैं जो हमेशा के लिए अवाम के दिलों में तादेर जिन्दा रहते हैं जिन्हें चाहकर भी दिलों से दूर नहीं किया जा सकता और ये अल्लाह की जानिव से बहुत बड़ा इनाम होता है ऐसे ही शक्सियतों में जुनूब हिंद के अजीजुल मुलक, शेर करनाटक, हरदिल अजीज, अलहाज, अजीज सेट साहब, मरहूम भी शामिल हैं जिनके कारना में आज भी लोगों के दिलों में तरो ताजा हैं, तो इस सिलसले में हम दो ऐसे खास शक्सियत से बात की, तो आईए सुनते हैं उन्होंने क्या कहा है अलहाज, अजीज सेट साहब की यह में विलादत का यह में पैदाश का दिन है, और आज भी खावम को उनकी याद हमेशा सताचे, और बाहनिया वक्फ हैं, यह तो कोई उनका काम को कोई फारमश नहीं कर सकता, और खुस्वज़द का से हर पल माँं से इस मस्जिद की कमेट अजी के तालग से भी में बारहा मिला, कभी भी उनों एक ही बोलते थे, खादिम बंको मस्जिद में खिदमत करो, और शेरह मैसर में नहीं, बलकि आल इंडिया लेवल में आजी सेट साहब के बहुत से खिदमा थी, बानिया वक्फ हीं, अल्ला से दुआ है, अनके मगफरत रिसाने, आज का दिन, हमारे खाइद मिलत, अल्ला जजी स्वेट साहब की सब्साल की परिदाश का दिन है, बड़े अफसोस के साथ के लाँ पर रहा है, कि वो तो चले गए, लेकिन उनकी यादे जो है, आज भी हमारे दिल में है, यह वही शक्त है, जिसना मुसर्मानों को अपनी हैसे समझाई, अपना तश्रुबा समझाया, कि किस के दाथ कैसा सुलुक किया गए, हुस्से सुलुक किया गए, और कभी भी उनकी याद रहती है, एक वक्त, आज से 25 साल पहले, बड़े घर पे गया था, तो मेरा नाम लेके बुलाया हूँ, तो वो बोले रखो, कि नाम मैसा करना, कि नाम शोरस कालट से नहीं, इंसान की चेरे से पैदाना जाना, आज, अल्हाज हजी स्रेट साहब का जो यूमे पैदाईशी दिन है, इस मोखे पर सारे करनाटक में यूमे पैदाईश मनाया जा रहा है, और बैंगलोर से लेकर आनलीन प्रोग्राम चल रह है, अभी अभी मुझे इतला में लिया कि जनाब रह्मान खाल और सखीर आमद साहब, आनलीन में अभी उनकी यूमे पैदाईश मना रहा है, बैंगलोर में और शाम में भी, शहर मैसूर में बहुत बड़ा प्रोग्राम हो रहा है, जो गोल्डन पैलस है, ये प्रोग्राम ह मरहुम अजीज सेच साहिब के खुरबानियां शहर में बहुत कुछ है, और हर एक मसाजिद में अनों कमेटी बनाने में, हर एक मामिले में उनका बड़ाता हून है, शहर में भी री कालोनी और एक हॉस्पिटल जो अल इंडिया लेवल एक हॉस्पिटल है, ये तो उनकी अजीज सेच साहब मरहुम जिनका सो सला यूम पैदाईश भी है, कुछ दिन पहले उनकी वफात की तारीख भी रही है, तो अलहाज अजीज सेच साहब मरहुम एक बहुत बड़े हमारे हिंदुस्तान के सियासदान एक काईद रहे, उनकी बहुत ज्यादा खिदमात हैं, औ वो कच्छ से गुजराज से यहां तश्रीफ लाए, और आने के बाद आप केरला और केरला से मरकेरी मरकेरी से महसूर महाराजा ने आपको बलवाया, और वो यहां पर क्याम पजिर रहे, और आपके बाप, दादा, सब अजदाद की एक तारीख रही है, अलहाज जनाब सत् अजदाब मरहूम, इनके खानदान के एक बज़ुर्ग रहे हैं, और अलहाज अजद से शेट साब मरहूम, यह मेमन सेट है, और मेमन सेटों पर हुजर गौस जाज़ाजाज रदिया अज़ आनु का खुसी करम हुआ है, और यकिना, अलहाज अजद सेट साब के जिनके घर पाक के करीब में दफन हैं, यह मकाम भी उनके दादा को हासिल है, और अज़ीज सेट साब को हर बच्चा बच्चा जानता है, और मेरे इनालेज में जानतक है, उनके वालिद, उनके बाद, उनके चाचाच, चायां, इन्हों सुब खिदमत गुजाराँ, कार्परेशन में बहुत अच्छा चलता था, उसके बाद सेट साब बीडियी मज़ूर वालेओं के वास्ते, मैसुर के मूसल्माना के वास्ते, और करनाटक के मूसल्माना के वास्ते, जो अनके खुरवानियां दिये, हमें भूल नहीं सकते, ये निज़रिये से शेर मैसूर थे उनके और खुर्बानियां दे यह हमें नहीं भूल सकते हैं और यह ना होते हैं इन्हों बहुत दूर तक दिली में भी इनका बहुत अच्छा चलिया और इंद्रा गांधी के पिरेड में जित्ता मुसल्माना को काम लेना अच्छा लेते रहे इसलिए इनका लखब जो है शेर टिपो न उनके खिदमाट के जो मैेसूर में जो उनके खिदमाट अर्षाब दे चुके हैं उसमेहेंना वॉकबोट का इतरा बहुती एहम है जो वॉक्बोट और जो हूआ है जो अजे सेट के दो हुआ, उस सकथ can झा भ्यूरे Members ने नेृं है उसकी तुवाएंनेना हुआने decisions शॉर ह जो आने वाले ही उनको तो मालूम नहीं है ये मालूमात कराने के वाद से मीडिया के तरफ से है ना इनकी बर्षी के तरफ ये सब भी यापदाश जो है और आई से वाखबोट का ही नहीं तालिमी अदारे में हर इसमें उनका बहुत ताउन हुआ है और इन्शालला नोजान असलों को मालूम होने कास्ते मीडिया के तरफ से मालूमात करा रहे हैं और बहुत से अन्जाम उन्हों दिये ही अज अज अज़िसेट मरूम अज़िसेट साहिब के सथ साला जनम दिन तकरीबात मनाई जा रही है इसमें अज़िसेट साहिब के खाउम पर और खासकर मिली अधारों पर और वक्त पर इनके बहुत खिदमा थी इनको बलाया जा नहीं सकता इनको फरामुश भी नहीं किया जा सकता यह अब जो करनी ना इसमें क्या है हमारी खौम के बच्चों को जो आने वाली नसल है इनको एक अच्छा पेगाम देना हमारे में भी इसा बड़े लीड रांग गुजरियम भी मुसल्मा नाम है जो खौम की है यह खिदमत दे को हींगर को लहाज़ा मैं मेरे दिल की तमन्ने ऐसे इनको जो आरेंज कर रही है इनको मुबारक बात पेश करते हुए मेरी बात को खतम करता हूँ सलाम अलेकुम आज जनाम अजीज सेट मरहम साभी के वजीर और रियासत के एक फेमस पॉलिटीशन के हैसे से जो खिदमत हमारे मैसूर के लिए नही सिर्फ करनाटक के लिए नहीं सारे हिंदुस्तान के लेवल पर जो उन्होंने काम किया है ना बलके दीनी आदारों के लिए वो काम किया है बलके जो दुनियाई वी आदारे हैं एजुकेशनल इस्टुटुशन्स हैं चारिटेबल इस्टुटिशन्स है इनके लिए जो खिदमात अंजाम दिये हैं इसके लिए वो बहुत सराना है अल्ला ताला उनको जन्नत मख़ुरत फर्माए आमिन अजिज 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 सेट साहब को बहुत बरसों से हम जानते हैं हमारे इस दुकान पर भी तश्रीफ कई बार राचुके ही आकर बैठते थे आप हमेशा खूम के तिकर रहती थे आपके दिल में और हमेशा सब के साथ बहुत आजिज एहा इंकिसारी से मुलाखत करते थे और हमेशा खूम के दर्द मासूस करते थे और अजिज सेट साब जो थे मैसूर के उन्हों एक शेर के तियूं थे उन्हों एक सियासती में थे इंद्रा गंदी के जोड में थे भूत कुछ कामां करें उन्हों भी और मुसल्मानां को और गरिबां को घरां की सपोर्ट करें और अच्छा करके उन्हों चल पसे होना जाजिस सेट साहब की मफरत फरमाएं को कर्वन को जन्रन नसीफ पता फरमाएं मजीद अर्दू खबरों के लिए आप हमारे एटू जेड न्यूज मैसूर को लाइक करें शेयर करें और कॉमेंट्स करें और हमारे यूटूब चानल को सबस्क्राइब करें और हमेशा अपना और अपने घर वालों का खास खयाल रखें तब तक के लिए अस्सलाम आलेकुम वराहमतुलाही वबरकातु हूँ